हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Hahn Banach Theorem का, ठीक है। तो सोलह नंबर में आएगा, देखो लिख रखा है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसकी एक Real Form होती है, कॉम्प्लेक्स फॉर्म। तो आज हम Real Form को इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, कॉम्प्लेक्स वाली को नेक्स्ट में कर लेंगे, ठीक है। तो देखो स्टेटमेंट क्या कहती है इसकी, let M be a linear subspace of a normed linear space N. यहाँ से क्या समझ में आया है, ये देखो फेयर नोट्स है तो मैं आपको क्लियरली यहाँ पे दिखाऊंगी। जैसे ये कोई नॉर्म्ड लीनियर स्पेस एन है, इसका एक सबस्पेस है एम। इतनी चीज़ें कही है इसने, एम एक लीनियर सबस्पेस है एक नॉर्म्ड लीनियर स्पेस एन का, and let F be a linear functional functional defined on M. इस एफ एम के ऊपर एक लीनियर फंक्शनल डिफाइंड है, उस फंक्शनल का नाम इसने स्मॉल एफ दे दिया। Then F can be extended to a functional F naught. अब कह रहा है ये एफ है, इसको हम किसी एफ नोट फंक्शनल में एक्सटेंड कर, कर सकते हैं जो कि डिफाइंड होगा on the whole space N, जो कि इस पूरे स्पेस एन के लिए क्या होगा, डिफाइन होगा, ठीक है। यहाँ तक समझ में आई। देखो क्या कह रहा है, ये एन है नॉर्म्ड लीनियर स्पेस, ये एम क्या है, इसका लीनियर सबस्पेस, इसके लिए फंक्शनल एफ है, इस एफ को एफ नोट में एक्सटेंड किया गया है किस तरीके से कि ये किसके लिए फंक्शनल हो जाए, इस स्पेस एन के लिए। यहाँ तक समझ में आया होगा। सच डैट किस तरीके से कि एफ नोट एक्स के जो वैल्यू है वो किसके इक्वल आ जाए, एफ ऑफ एक्स के, जहाँ पर एक्स किससे लेगा, इस एम से, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं। और दूसरा हमें क्या प्रूव करना होगा, जो एफ नोट की जो नॉर्म होगी वो एफ की नॉर्म के इक्वल होगी। कुछ था इस स्टेटमेंट में, बच्चे स्टेटमेंट देख के घबरा जाते, उसको है ना डायग्राम बनाने की कोशिश किया करो, एक एक लाइन पढ़ा करो, उससे समझने की कोशिश किया करो क्या कह रहा है। एम स्पेस एन उसका, sorry N normed linear space, M उसका सब स्पेस, इसके लिए फंक्शनल एफ, इस एफ को बड़ा करेगा, क्यों, क्योंकि ये तो छोटे के लिए बड़ा करेगा कोई एफ नोट बनेगा और वो इस एन के लिए डिफाइन होगा। अब कह रहा है कि अगर कोई एलिमेंट इसका एक्स उठाऊं तो एफ नोट की एक्स पे वैल्यू एफ की एक्स के वैल्यू के बराबर होना चाहिए, और दूसरा जो एफ नोट की नॉर्म है वो एफ की नॉर्म के इक्वल आना चाहिए। ये है स्टेटमेंट, समझ में आ गई होगी। अब इसके लिए करेगा क्या प्रूफ के लिए, देखो let F be a functional defined on subspace M of a real normed linear sub space N. अब क्या कर रहा है, जो क्वेश्चन में इसने बोला है उसके लिए इसने कर दिया है कि एफ एक लीनियर फंक्शनल डिफाइंड कर दिया इस एम के लिए, जो कि किसका सब स्पेस है, एन का। And let x naught be any vector of N which is not in M. अब क्योंकि हमें एक्स तो इसका था तो हमने कोई एक पॉइंट एक्स नोट ले लिया, कह रहे हैं वो एम का नहीं है, एम का नहीं है मतलब कि वो एन से लिया गया है, ठीक है। अब कंसिडर the set, और एक सेट बनाओ किस तरीके से इस एम के साथ प्लस टी एक्स नोट करो, ठीक है, इस एम के साथ टी एक्स नोट करो, ठीक है।
अब ये टी क्या है, अब आपके दिमाग में ये आ रहा होगा क्योंकि आपको एक्स नोट के बारे में पता चल गया, एम के बारे में, ये टी क्या है, तो मैं आगे बता रही हूँ। देखो M plus T X naught of element, अब इसके एलिमेंट कैसे होंगे, एम के एलिमेंट क्या है, एक्स है, तो small x plus T X naught, तो ये सेट है, इसके एलिमेंट क्या होंगे इस तरीके से, क्यों, क्योंकि आपको पता है एम के एलिमेंट क्या है एक्स, अच्छे से डायग्राम से बार बार रिपीट करके बता दिया है। वेयर जहाँ पर एक्स एम से है। अब टी मैंने बता दिया कि टी कोई भी रियल नंबर है, यहाँ तक के कोई भी दिक्कत होनी नहीं चाहिए। एफ फंक्शनल है, एम के ऊपर डिफाइन किया गया है क्योंकि हमें क्वेश्चन में हमने बार बार उसको पढ़ लिया। एक्स नॉट पॉइंट लिया गया है एम के अलावा, एम के अलावा मतलब जो बच गया पोर्शन, यानी कि इस एम के अलावा जो पोर्शन बच गया उधर से। अब एक सेट बनाया है M plus T X naught करके कि एम के एलिमेंट क्या होते हैं एक्स, तो X plus T X naught इसके क्या होंगे एलिमेंट होंगे, जहाँ पर ये स्मॉल एक्स तो एम से लिया गया है, टी कोई भी आर्बिट्रेरी रियल नंबर है। तो यहाँ से क्या होगा, देखो ये कंप्लीट सेट है, ठीक है, तो यहाँ से M plus T X naught ये इधर से एलिमेंट लिया, यानी कि ये कहीं ना कहीं लाई तो इस पूरे एन में ही करेगा, M N plus T X naught कोई रियल नंबर और एक्स नोट से मल्टीप्लाई कर लो एन में ही करेगा, तो वही है कि M plus T X naught जो सेट है ये भी क्या होगा, लीनियर सबस्पेस होगा एन के लिए, ठीक है, क्योंकि एम हमारा लीनियर सबस्पेस है तो इससे जो सेट बनेगा वो भी लीनियर सबस्पेस बनेगा एन का। तो इसके जो इसके जो एलिमेंट होंगे इस सेट के, उनकी जो रिप्रेजेंटेशन होगी वो क्या होगी, यूनिक होगी। तो क्या कहेंगे, every element of M plus T X naught, और इसके एलिमेंट है किस टाइप की, इस टाइप के, उनको हम यूनिकली रिप्रेजेंट करेंगे किस फॉर्म की, किस फॉर्म में, X plus T X naught. तो हम प्रूव करेंगे कि ये जो रिप्रेजेंटेशन है इस टाइप की ये यूनिक है, यानी कि इस टाइप के सेट के अलावा आप कोई भी और सेट नहीं बना सकते, ठीक है, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होगी। अब यहाँ से देखो, अगर कोई दिक्कत आती है तो फिर भी मैं कह रही हूँ टेलीग्राम ग्रुप है, टेलीग्राम पे डायरेक्ट सर्च करना The Gyani Family, या फिर टेलीग्राम की लिंक मिल जाएगी आपको, डिस्क्रिप्शन चेक करोगे तब डायरेक्ट आप वहाँ से मेरे से सीधा संपर्क करेंगे at the rate Priti Phalswal, ठीक है, ये मैं एडमिन हूँ ग्रुप की, सीधे मेरे से जो भी डाउट आता है आपका फिर भी पूछ सकते हैं आप। और ये जो नोट्स आपको दिख रहे हैं ये मात्र एक सौ निन्यानवे रुपये में आपको इसकी कंप्लीट पीडीएफ मिल जाएगी, पूरे चार यूनिट, ये नहीं ये एक ही टॉपिक, पूरा की पूरी फंक्शनल एनालिसिस बुक की, ठीक है। अब यहाँ से देखो, हर element of M plus T X naught uniquely representation होगा इस फॉर्म में, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है। हम पैराग्राफ बना के, अब इसको याद करने का एक तरीका क्या है कि आप कभी ना भूलो ज़िंदगी में, यहाँ तक कर लिया, अब एक बार आप इस चीज़ को लिख लो, ऐसे डायग्राम रूप में लिखो ताकि आपको ये दिखे। और उसके बाद क्या करो, ये इसको चीज़ को क्या करो आप अपने बंद कर दो इसको और लेट जाओ, और आंख बंद करके एक एक लाइन आपको दिखनी चाहिए। जब आप आंख बंद करो तो आपको पता होना चाहिए कि मेरे पेज की ऊपर लाइन ये लिखी हुई थी, दूसरी लाइन ये लिखी हुई थी, तीसरी ये लिखी हुई थी। ये होता है तरीका पढ़ने का, ठीक है। तो उसका क्या होगा कि आप बैठे बैठे अगर इसको बार बार लिखोगे तो आपको बोरियत होगी। तो एक बार आपने लिख लिया, आपको पता चल गया हाँ मेरे समझ में आ गया। अब क्या करो, रेस्ट का रेस्ट हो जाएगा, आप लेट जाओ, उससे क्या होगा आपकी कमर को आराम मिलेगा, आप आंखें बंद करोगे आंखों को रेस्ट मिलेगा। और फिर आप देखो कि मेरी आंखों के सामने क्या ये लाइनें आ रही हैं, और जहां आप भूलो उसी पॉइंट से आप दोबारा से देखो। तो ऐसा करोगे तो आपको कभी भी एक या दो बार पढ़ने के बाद दोबारा आपको एग्ज़ाम में पढ़ने की ज़रूरत पड़ेगी, उससे पहले पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब यहाँ से देखो, for this assume that there exist two representation, क्योंकि यूनिक दिखाना था, अब मैं मान के चल रही हूँ यूनिक नहीं है, इसकी तो दो रिप्रेजेंटेशन है, ठीक है। तो पहली वाली मैंने मान लिया कुछ x one plus T one x naught, दूसरी मान ली मैंने x two plus T two x naught. अब यहाँ से क्या होगा, दो केस बन जाएंगे कि या तो टी वन टी टू के इक्वल हो या फिर टी वन टी टू के इक्वल ना हो। अब पहला केस पढ़ेंगे हम, अगर टी वन टी टू के इक्वल आता है तब क्या होगा। तो देखो अगर टी वन टी टू के इक्वल है तो x one plus T one x naught is equal to x two, ये दोनों वाई वाई माने हमने कि एक रिप्रेजेंटेशन इस टाइप की इस टाइप की, तो लेफ्ट हैंड साइड इक्वल तो राइट हैंड साइड इक्वल हो जाएगी। अब क्या है, अगर टी वन टी टू के इक्वल है तो या तो टी वन की जगह टी टू रख दो या फिर टी टू की जगह टी वन रख दो। तो यहाँ मैंने टी वन रख दिया तो इससे ये कैंसिल आउट हो जाएगा। तो यहाँ से क्या हो गया, एक्स वन एक्स टू के इक्वल आ गया, ये इसके इक्वल आ गया, टी वन इसके इक्वल आ गया, इसका मतलब रिप्रेजेंटेशन क्या आ गई, यूनिक। अब दूसरा केस आता है कि अगर टी वन टी टू के इक्वल ना हो तो हम क्या करें, तो क्या लिखेंगे फिर से वही x one plus T one x naught is equal to क्या होगा, x two plus T two x naught. ये आपको क्लियर नहीं दिखा हो तो एक बार फिर से देख लेना। आता है कि अगर टी वन टी टू के इक्वल ना हो तो, तो क्या होगा, x one plus T one x naught is equal to x two plus T two x naught. X x वालों को एक साथ कर लो, इन दोनों को एक साथ, तो यहाँ से एक्स नोट कॉमन आ गया T two minus T one. इस T two minus T one को नीचे लेके जाओ तो x one minus x two upon T two minus T naught is equal to x naught आ गया। तो एक्स नोट की वैल्यू यहाँ से ये आ गई। अब क्योंकि हमें पता है एक्स वन एक्स टू वाले एम में बिलोंग करते हैं तो ये कंप्लीट होल, और ये तो कोई रियल नंबर ही है, ठीक है। तो ये कंप्लीट किस में बिलोंग करेगा, एम में। तो एक्स नोट यहाँ से अगर ये एम में बिलोंग करेगा तो इसका मतलब एक्स नोट भी एम में बिलोंग करेगा। ये क्या हो गई हमारी कॉन्ट्राडिक्शन, क्यों, क्योंकि हमने एक्स नोट तो ऐसा पॉइंट लिया था ना जो एम का नहीं हो, यही लिया था हमने, तो ये कॉन्ट्राडिक्शन आ गई। तो सिंस we assume that, तो हम क्या करेंगे, एक्स नोट जो है एम में बिलोंग करते ये करेगा नहीं, तो इसका मतलब जो टी वन है टी टू के इक्वल ही आएगा। तो इससे क्या पता चल गया टी वन टी टू के बराबर आएगा, एक्स वन एक्स टू के बराबर। यूनिकनेस तो हमने प्रूव कर दी। अब क्या करेंगे, दो एलिमेंट लेंगे एक्स वन एक्स टू, ठीक है। अब हमें नॉर्म वाला दिखाना है ना, तो उसके लिए क्या करेंगे, f of f x one minus f x two. अब ये देखो क्योंकि स्टेटमेंट में दे रखा था एफ क्या है हमारा, लीनियर है, एफ लीनियर है तो f of x one minus f of x two में एफ कॉमन ले सकते हैं, तो x f of x one minus x two हो जाएगा। तो वही लिख रखा है f x one minus f x two की वैल्यू क्या आ गई, f of x one minus x two. Reason देना चाहो तो दे सकते हो क्योंकि एफ लीनियर है। लेफ्ट हैंड साइड को एज it is रखो, इसको क्या लिख सकते हैं, इसका modulus less than equals to इसके मॉडुलस से लिख सकते हैं, ठीक है। अब ये f x one minus f x two as it is, ये इसका जो मोड है वो इसके नॉर्म के इक्वल होगा, ये लिख दिया। अब यहाँ से क्या करो, एफ की नॉर्म को बाहर ले आओ और x one minus x two की नॉर्म को अलग कर दो। अब यहाँ से क्या करो, x one minus x two में अपनी तरफ से एक्स नोट पॉइंट को ऐड और सब्ट्रैक्ट कर दो। तो ऐड वाले को एक्स वन के साथ लिख लिया, जो सब्ट्रैक्ट किया था उसको एक्स टू के साथ लिख लिया, क्योंकि नॉट ऐड और सब्ट्रैक्ट किया है। अब उसके बाद इसको तो एज it is रखा, अब इन दोनों को भी अलग अलग कर दो, तो एक बार एफ के इसके साथ मल्टीप्लाई होगी तो ये आएगा, उसके बाद क्योंकि नॉर्म है तो ये माइनस साइन बाहर आएगा तो प्लस का ही होगा, नॉर्म और मॉडुलस में माइनस साइन बाहर आता है तो प्लस का आएगा, और एफ की नॉर्म के साथ क्या आ जाएगा, x naught plus x two plus x naught. अब यहाँ से क्या करो, एफ एक्स वन ये वाला जो पोर्शन है एक, इसको इधर ले जाओ, ऐसे ही इस एफ एक्स टू को इधर ले जाओ और इसके साथ इसको रहने दो, ठीक है। अब क्योंकि एक्स वन एक्स टू क्या है, आर्बिट्रेरी है एम में, तो हमें क्या मिलेगा कि अगर ये वैल्यू इससे लेस देन है तो इसका जो सुप्रीमम होगा वो भी इससे लेस देन होगा, तो supremum x belongs to x, इसकी जो वैल्यू है यहाँ से और यहाँ से क्या कर देंगे, एक्स बिलोंग्स टू एम के लिए इन दोनों को एक्स ले लेंगे, यानी कि एक्स वन की जगह भी एक्स ले लेंगे, एक्स टू की जगह भी एक्स ले लेंगे। क्यों? क्योंकि ये दोनों एम के एलिमेंट और एक्स भी एम का एलिमेंट है, तो सुप्रीमम लगा के x belongs to M, x one की जगह एक्स कर दिया। अब क्योंकि ये लेस देन है, लेस देन है तो ये इसका क्या होगा, इन्फिमम होगा, तो इसका जो इन्फिमम होगा एक्स बिलोंग्स टू एक्स, ये एफ एक्स टू की जगह क्या आ गया, एक्स आ गया, नॉर्म ऑफ एफ इसकी जगह एक्स आ गया प्लस एक्स नोट। अब क्या करेंगे, एक रियल अल्फा लेंगे। अब देखो ये तो क्या हो गई हमारी सुप्रीमम की वैल्यू, हम मान रहे हैं इन दोनों के बीच में इसका जो सुप्रीमम है इसके इन्फिमम से लेस देन है, तो क्या करेंगे, एक बीच में कोई नंबर ले लेंगे कि ये जो वैल्यू है ये अल्फ़ा से छोटी और ये जो अल्फ़ा जो है ये वो इससे छोटा है, ये मान के चल रहे हैं हम, ठीक है, और इसको नंबर वन कह देंगे। यहाँ तक कोई दिक्कत। अब क्या करेंगे, एक वाई आर्बिट्रेरी एलिमेंट ले लेंगे फिर से M plus T x naught set का, तो वाई की जो रिप्रेजेंटेशन होगी यूनिक हमने प्रूव कर दी, तो वो किस टाइप की होगी, y equals to x plus T x naught. अब यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं आती, अब बच्चों को दिक्कत आती है यहाँ आगे, ठीक है, यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत नहीं आती। अब एक चीज़ बस याद रखना कि हमें एक फंक्शन डिफाइन करेंगे फाई, किसके लिए, इसी सेट के लिए। वाई की रिप्रेजेंटेशन तो यूनिक होगी, इसी के लिए एक सेट डिफाइन करेंगे, किस तरीके से होगा वो, यानी कि इसके ऊपर फाई लगा दो, इसके ऊपर एफ लगा दो, एक्स नोट की जगह माइनस अल्फा ले लो।
ठीक है, ये रिप्रेजेंटेशन इसके ये जो फंक्शन है ये अगर याद रह गया तो अब आगे कर लोगे। अब देखो फाइल ऑब्वियसली हमें पता है फाई जो है कौन सा ऐड करेगा किसके साथ, एफ के साथ, अगर हम एम का बात करते, क्यों, क्योंकि ये जो है ये चीज़ भी एम से ली गई है और ये वाला फंक्शन भी इसी सेट से बनाया गया है। ठीक है, तो अब हम सिर्फ क्या प्रूव कर देंगे कि फाई जो है हमारा लीनियर है। लीनियर प्रूव करना बहुत ईजी होता है। इसके लिए क्या करेंगे, एक वाई वन ले लेंगे जिसकी value x one plus t one x naught होगी, और वाई टू ले लेंगे जिसकी value x two plus t two x naught होगी। कोई भी दो एलिमेंट ले लेंगे इस सेट से। ठीक है, तो मेन चीज़ ये थी बस, ये जिसके याद रह गई। ठीक है, उसके बाद ये थ्योरम आराम से हो जाएगी। अब देखो फाइव वाई हमने कुछ इस टाइप का बनाया था। अब हम अगर इसके ऊपर फाइव लगाएंगे तो देखो मैंने वाई वन पे लगाया तो phi y one is equals to क्या हो जाएगा, एफ ऑफ एक्स वन। ये एक्स नॉट जो है वो minus x one minus alpha में चेंज हो जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा, इसकी जगह क्या हो जाएगा, माइनस का टी वन अल्फा। वही लिखा है phi y one is equals to f x one minus t one alpha. Same इसके लिए वाई टू के लिए हो जाएगा। अब क्या करो, y one plus y two करो, y one plus y two करोगे तो वाई वन की वैल्यू क्या है हमारे पास, x one plus t one x naught. इसकी वैल्यू क्या है, x two plus t two x naught. तो यहाँ से क्या हो जाएगा, x one plus x two plus t one plus t two का एक्स नोट। ये हो गया एक्स नोट कॉमन लेके दोनों में, दोनों पे फाइव लगा दो तो यहाँ से क्या हो जाएगा, f x one plus x two, यहाँ से इसकी जगह क्या आएगा, माइनस का अल्फा, तो माइनस का t one plus t two as it is यहाँ अल्फा हो जाएगा। अब इसको अलग अलग करो तो ये इसकी वैल्यू, क्योंकि एफ लीनियर है तो इसकी वैल्यू क्या होगी, f x one plus f x two. इसको अलग करोगे तो minus t one alpha minus t two alpha. F x one के साथ टी वन अल्फा को ले आओ, एफ एक्स टू के साथ टी टू अल्फा को ले जाओ, और ये वैल्यू देखो f x one minus t one alpha, इसकी वैल्यू क्या है फाइव वन, इसकी वैल्यू क्या है फाइव टू, रख दी फाइव वाई वाई वन और ये बीच में प्लस का साइन है फाइव वाई टू, और यही हमें प्रूव करना था। ठीक है, लीनियरिटी के लिए। अब क्या करेंगे, मल्टीप्लिकेशन के लिए देख लो, एडिशन के लिए तो हमने प्रूव कर दिया। अब क्या करेंगे, ए कोई स्केलर ले लेंगे कि a y one, a y one भी क्या होगा, ए और वाई वन की वैल्यू लगा दो x one plus t one x naught, तो ए के साथ x one plus a t one x naught. तो फाई ए वाई वन निकालोगे तो कैसे निकलेगा, एफ ऑफ जैसे यहाँ ए की वाई वन की जगह क्या आ जाएगा, ए वाई वन आ जाएगा, तो a y one minus a t a t one हो जाएगा, और इसकी जगह तो एक्स नोट की जगह तो माइनस अल्फा आएगा। अब यहाँ से ए बाहर आ गया एफ एक्स वन माइनस ये ए बाहर आ गया टी वन अल्फा, दोनों में ए कॉमन ले लो तो f x one minus t one alpha, इसकी वैल्यू क्या है, ये रही फाइव वाई वन, तो ये आ गया phi of a y one क्या होगा, a of phi y one, यही हमें प्रूव करना था। हेंस फाई हमारा क्या हो गया, लीनियर। अब हमें फाई को क्या दिखाना है, बाउंडेड, और दूसरा क्या दिखाना है, फाई की नॉर्म एफ की नॉर्म के बराबर होगा। ये केस बच गया हमारा। दो केस बनेंगे, एक तो टी पॉजिटिव हो, एक टी नेगेटिव हो। तो देखो कैसे, एक तो टी को पॉजिटिव लेके चल रहा है, तो क्योंकि एक्स और एम में बिलोंग करता है तो एक्स बाई टी भी एम में बिलोंग करेगा। तो जो फर्स्ट रिलेशन है वो क्या होगी, फाइव वाई हमारे पास क्या होता है, f x minus t alpha, दोनों में से टी कॉमन ले लो, टी कॉमन लोगे इसमें टी है नहीं तो ये one by t f x बन जाएगा। यहाँ से टी कॉमन लेने के बाद माइनस अल्फा, साथ साथ मैंने लिख भी रखा है कि मैंने क्या क्या किया है। उसके बाद टी को एज it is.
इसको अंदर लेके जाओ तो एफ ऑफ ई क्या बन जाएगा, x by t minus alpha by linearity of f, क्योंकि एफ लीनियर है तो इसको हम ऐसे ले जा सकते हैं। अब उसके बाद क्या किया है, इस टी को एज इट इज़ एफ को हम बाहर लेके आ सकते हैं, तो क्या बनेगा, एफ की norm less than equal to, अगर इसके ऊपर पूरे के ऊपर नॉर्म अप्लाई कर रहा है, ये इसके ऊपर पूरे के ऊपर नॉर्म अप्लाई कर रहा है, तो यहाँ से एफ की नॉर्म बाहर, ये क्या बच जाएगा, x by t minus alpha की नॉर्म, और माइनस अल्फा की वैल्यू हमें पता है एक्स नोट, एक्स नोट की जगह माइनस अल्फा रखते थे, ये रीज़न, तो इसकी जगह क्या रख दो, एक्स नोट रख दो दोबारा से। अब यहाँ से क्या होगा, टी एफ की नॉर्म तो है ही, यहाँ से क्या करो वन बाई टी को बाहर ले आओ, तो टी क्योंकि रियल नंबर है तो टी का क्या होगा, रियल का हमेशा क्या आता है, स्केलर का हमेशा क्या होता है, मॉडुलस नॉर्म से बाहर, तो वन बाई टी का क्या हो जाएगा, मॉडुलस बाहर, ये एक्स प्लस क्योंकि इसमें टी था नहीं तो ये क्या बन जाएगा, टी एक्स नोट, देखा जाए तो टी एलसीएम लिया है तो x plus t x naught और उसके बाद टी को बाहर ले लिया, टी से टी कैंसिल आउट हो गया तो यहाँ से क्या बच गया, नॉर्म ऑफ एफ, और यहाँ से क्या बच गया, norm of x plus t x naught. ये वैल्यू होती किसकी है, ये वैल्यू होती है वाई की, तो ये क्या बन गया, norm of f norm of y, यानी कि फाइव वाई किससे लेस देन इक्वल्स टू आ गया यहाँ से एफ की नॉर्म इंटू वाई की नॉर्म।
अब सेकंड केस के लिए देखो हमें फिर से पता है phi of y is equals to क्या होता है, f x minus t alpha. तो यहाँ से क्या हो जाएगा अपने पास, अगर हम टी को कॉमन लेते हैं इधर से तो क्या हो जाएगा, टी कॉमन आएगा तो क्या बचेगा, f of x by t minus alpha, यही होता है, ठीक है। तो यहाँ से यही किया गया है। फिर से देखो क्योंकि ये माइनस में है, क्योंकि ये क्या है, f of x t minus alpha, इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, क्योंकि ये टी माइनस का ले रही, क्योंकि टी की वैल्यू जीरो से छोटी है, तो यहाँ से क्या होगा, इसका बाहर माइनस आएगा, बाहर माइनस यानी कि अगर इसका पूरे का नॉर्म लेते हैं तो क्या हो जाएगा, माइनस एफ की नॉर्म अलग, उसके बाद एक्स टी और माइनस अल्फा की जगह क्या रख दो, एक्स नोट, यानी कि इस कंप्लीट का नॉर्म लिया पहले तो, ठीक है। उसके बाद इसकी जगह क्योंकि टी नेगेटिव है तो ये एफ क्या हो जाएगा, ये एफ भी नेगेटिव रिजल्ट देगा, तो एफ को अलग कर लिया और ये x by t minus alpha की नॉर्म का अलग और माइनस अल्फा की जगह एक्स नोट रख दिया, ठीक है। अब उसके बाद क्या किया है इन्होंने, ये चीज़ तो चलती रही है, ये लिखो ची मत लिखो, उसके बाद ये स्टेप कंटिन्यू हो रहे हैं। यहाँ से फिर से टी को कॉमन ले लो और ये एफ एज इट इज़, ये फिर से क्या बन जाएगा, x plus t x naught. ये क्या, यहाँ से क्या होगा अपने पास, ये पूरी वैल्यू किसके इक्वल आ गई, वाई के इक्वल। अब क्योंकि ये इसका मॉडुलस है तो मॉडुलस में चीज़ें क्या हो जाएंगी, पॉजिटिव हो जाएंगी, तो ये वन बाई टी एफ का नॉर्म वाई की नॉर्म के बराबर आ जाएगा। इस टी को आप इधर भेज दो तो t of f x by t minus alpha की वैल्यू किससे लेस देन इक्वल्स टू हो जाएगी, एफ की नॉर्म वाई की नॉर्म। अब यहाँ से क्या करो, देख लो, इस टी की मल्टीप्लाई कराओ तो टी से टी कैंसिल आउट, तो यहाँ से तो एफ एक्स बचेगा माइनस इस टी की इससे मल्टीप्लाई कराओगे तो t alpha is less than equals to f की नॉर्म वाई की नॉर्म। इसकी वैल्यू क्या है, फाइव वाई, तो फाइव वाई अपने पास क्या आ गया, less than equals to f की नॉर्म वाई की नॉर्म, और यही टी पॉजिटिव वाले से रिजल्ट मिला था।
अब देखो क्योंकि हमें तो फाई जो एफ के इक्वल दिखाना है, यानी कि एक बार ये चीज़ इससे ग्रेटर देन इक्वल टू आनी चाहिए हमारे अकॉर्डिंग। तो अब हम क्या करेंगे, इसको जो है सेकंड और थर्ड जो हमारे पास दोनों रिजल्ट आए हैं इनको क्या करेंगे, इन दोनों से हमें मिल रहा है फाइव वाई जो है एफ की नॉर्म इंटू वाई की नॉर्म से लेस देन इक्वल टू होगा। अब क्योंकि हमें ग्रेटर देन चाहिए तो हम क्या करेंगे, वाई को माइनस वाई से रिप्लेस कर देंगे। तो इससे ही देखो क्या होगा, phi of minus y less than equal to क्या आ जाएगा, एफ की नॉर्म एज it is, Y की नॉर्म की जगह क्या आ जाएगा, माइनस ऑफ वाई की norm for all y belongs to M plus T x naught के लिए, ठीक है। अब यहाँ से क्या होगा, देखो यहाँ से क्या होगा, ये बाहर जाएगा तो माइनस फाइव वाई, ये एज it is, इसका ये जब बाहर जाएगा तो बाहर जाएगा तो वन, क्योंकि माइनस वन या वन और रियल हो तो स्केलर है तो मॉडुलस में आएगा ये, माइनस वन का मॉडुलस क्या होगा, प्लस का वन, तो एफ की नॉर्म वाई की नॉर्म, यहाँ से क्या हो जाएगा माइनस का फाइव वाई। अब देखो इस वाली से देखो फाइव वाई की वैल्यू इससे छोटी है, एक बार माइनस फाइव वाई की वैल्यू भी इससे छोटी, यानी कि ये क्या होगा, एक बार पॉजिटिव एक बार नेगेटिव, यानी कि इसका जो मॉडुलस होगा उसकी वैल्यू भी क्या होगी इससे छोटी। तो वही लिख रखा है using A and B, A मैंने इसको नाम दिया है, बी मैंने इसको नाम दिया है कि मोड फाइव वाई इससे लेस देन आ गया। अब मैं क्या करूँगी, अगर मैं वाई को वैल्यू वन ले लूँ सुप्रीमम लेके, तो यहाँ से भी वाई हट जाएगा और यहाँ से भी वाई, तो एफ की जो नॉर्म है वो फाइव की नॉर्म के इक्वल आ जाएगी। और वही मैंने को मेरे को क्या करनी थी, प्रूव करनी थी। तो मैंने क्या किया, सुप्रीमम ले लिया और वाई के किस तरीके से कि वाई की जो नॉर्म है लेस देन इक्वल्स टू क्या हो वन। तो यहाँ से क्या होगा, supremum of phi y such that y की norm less than equals to one, तो यहाँ से ये वैल्यू वन हो जाएगी, तो नॉर्म ऑफ एफ, तो इसकी वैल्यू मॉडुलस ऑफ सुप्रीमम के किसी भी चीज़ का फंक्शन का जो मॉडुलस है उसका सुप्रीमम उसकी नॉर्म के इक्वल, तो फाई की नॉर्म किससे लेस देन इक्वल्स टू आ गई एफ की नॉर्म। लेकिन मेरे को क्या करनी थी इक्वल। अब मेरे जो क्वेश्चन में अजम्पशन था उसके अकॉर्डिंग क्या है कि फाई जो है एक एक्सटेंशन है एफ की, यानी कि फाई जो है एफ से बड़ा है, बट मैंने वही लिखा है कि फाई जो है being an extension of F from M to M plus T x naught, क्योंकि फाई एक एक्सटेंशन है एफ की, कहाँ से एक सेट एम से जो दूसरा सेट मैंने बनाया है M plus T x naught, ठीक है। तो उसके अकॉर्डिंग मेरा क्या हुआ कि फाई जो है एफ से बड़ा है, एक बार ये चीज़ इससे छोटी, एक बार ये चीज़ इससे बड़ी, ये कब पॉसिबल है अगर ये दोनों वैल्यू इक्वल हो। अब ये तो मैंने लिया कि एक सेट, जैसे कि मैंने M plus T x naught इस टाइप से लिया और इसके लिए प्रूव कर दिया। अब क्या मैं इसके लिए एम कोई अलग सेट नहीं बना सकती जिसके अंदर मैं कोई एम लो एम नोट ले लूँ, जिसके अंदर टी एक्स वन ले लूँ, ठीक है, फिर कोई और सेट बना लूँगी M one T x two, कुछ अलग अलग सेट बना लूँगी, ठीक है। तो मान लो इस सेट का नाम एम टू एम नोट ले लिया, इसका नाम एम वन, इसका एम टू। तो क्या किया मैंने, जब एक के लिए प्रूव कर दिया तो सेम प्रोसेस मैं हर किसी के लिए फॉलो कर सकती हूँ। तो वही लिख रखा है मैंने
Now the if the element of set N minus M, N minus M का मतलब क्या होगा, ये हमारा एन, ये हमारा एम, तो एन माइनस एम क्या होगा अपने पास ये, तो इन इसके लिए ही हम लेके चले थे एक्स नोट, यहीं से तो उठाया था, एम से तो था नहीं, इसी से था। तो क्या कह रहा है कि अगर element of set N minus M are arranged sequence, तो किस तरीके से एक्स नोट लिया, ऐसे हम एक्स वन ले लेंगे, एक्स टू ऐसे लेते चले जाएंगे, और हम क्या करेंगे, एक्सटेंड करेंगे फंक्शनल को successful, successfully to the space. किस तरीके से कि M naught space M plus T X naught, इसके लिए हमने प्रूव कर दिया। ऐसे ही मैं कुछ M naught plus T X one ले लूँगी, उसको कोई एम वन का नाम ले दूँगी और एंड सो ऑन, और इस तरीके से मैं चलती रहूँगी।
अब देखो हम क्या लिखेंगे लास्ट में कि since the norm remain same at each step, क्योंकि जितने भी हमने जो स्टेप फॉलो किए हैं उनके लिए जो मेरी नॉर्म है वो मेरी क्या है, सेम रहेगी, ठीक है। कि तो मैंने एक क्या किया, इसके लिए प्रूव कर दिया, जैसे एक्स नोट कोई पॉइंट उठाया था इससे लेके, और जिसके लिए मैंने इसको क्या कर दिया, प्रूव कर दिया, ठीक है, M plus T X naught, ठीक है। इस टाइप से जो मैंने एलिमेंट उठाया उसके लिए मैंने क्या किया, इस सेट के लिए इसको प्रूव कर दिया। वैसे ही मैं इसके लिए सेट बना लूँगी, इसके लिए, और ऐसे चलती रहूँगी। तो जो मेरी नॉर्म है वो हमेशा सेम आएगी। Since the norm remain same at each step, continue the above process. जो अबाव प्रोसेस मैंने अब तक किया है वो प्रोसेस मैं फॉलो करती रहूँगी, मेरी नॉर्म सेम आती रहेंगी। तो हम क्या करेंगे, एक एट लास्ट हम एक ऐसे पॉइंट जब सबके लिए प्रूव कर लेंगे तो एक एट लास्ट एक ऐसे पॉइंट पे पहुंच जाएंगे जहाँ पर हमें फंक्शनल एफ मिल जाएगा, यानी कि सबको करते रहेंगे ऐड ऐड ऐड, जब सारा ही कर लेंगे तो एफ इसके लिए था, F naught sorry F naught इसके लिए था, तो एक फंक्शनल एफ नोट पे पहुंच जाएंगे। तो we arrive a functional F naught which satisfy both condition. तो हम एक ऐसे, उम, फंक्शनल पे पहुंच जाएंगे जो दोनों कंडीशन को फॉलो करेगा कि एफ नोट एक्स एफ एक्स के बराबर होगी और एफ नोट की नॉर्म एफ की नॉर्म के बराबर होगी, और यही हमें प्रूव करना था। होप आपको ये थ्योरम समझ में आ गई होगी। अगर समझ में आ गई है तो भाई लाइक कर दो इस वीडियो को, शेयर कर दो ज़्यादा से ज़्यादा, और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। आपको कोई डाउट आता है तो आप Telegram group The Gyani family पर मेरे से संपर्क करें, ठीक है। और उसके अलावा आप चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं अगर आपको मेरा काम पसंद आता है तो।